स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस YouTube channel पे। दोस्तों आज ये वीडियो मैं लेकर आया हूं जो कि jpsc से है और बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप चाहते हैं कि jpsc जो आपका ये सेवन से टेंथ का निकाला गया है वैकेंसी, न्यू वैकेंसी दो सौ बावन सीटों के लिए, वो चाहते हैं कि आप 100% कंफर्म ये निकाल लें, तो मैं आज यहाँ पे Book List कुछ आए हैं जो मैंने आज हमारे पास आया है, इसका मैं करवा दूंगा। अगर आप ये बुक खरीद लेते हैं और ये कंप्लीट कर लेते हैं तो ये पूरा मैं गारंटी लेता हूं कि आपका ये कंफर्म आपका jpsc निकल जाएगा, बस इतना ही से, और आपको ज्यादा इधर उधर करने की कोई जरूरत नहीं है। वैसे भी अगर आप लोग, अ, 200 लोग कमेंट कर देते हैं इस वीडियो पे, तो जो भी Test Series वगैरह है वो मैं अपने चैनल पे यूट्यूब के माध्यम से करवा दूंगा, अगर बहुत लोगों के पास किताब उपलब्ध नहीं हो पाता है तो भी, ठीक है, तो वो मैं देख लूंगा। लेकिन सबसे पहले ये आज जितने भी मेरे पास बुक है देख लीजिए पहले कितने टोटल बुक हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए ये पहला बुक है, ठीक है, उसके बाद ये Paper – 1 के लिए दूसरा बुक है Test Series जो है, उसके बाद ये तीसरा बुक है क्वेश्चन बैंक है पीटी के लिए, ठीक है, और ये चौथा बुक है जो कि jpsc के Paper – 2 के लिए है। तो पीटी का के लिए मैं पूरा आप लोग को डिटेल बता दिया था कि क्या-क्या उसमें पेपर है, कैसे क्या एग्जाम होगा, ठीक है। अगर वो वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए एक एक करके हम बात करते हैं, ठीक है। सबसे पहले इसे अभी साइड में रख देते हैं, ठीक है, ये थोड़ा मोटा बुक है, इसको अभी साइड में करते हैं। पहले आइए पीटी के लिए जो प्रारंभिक टेस्ट है उसके लिए क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे एक आया हुआ है, आ, इसको अभी हटा देते हैं, ठीक है। ये देखिए Paper – 1 और Paper – 2 का मैं पहले देख लेता हूँ, ठीक है। तो देखिए Paper – 1 जो है उसका आप लोग का यहाँ पे पूरा सिलेबस है, प्रश्न पत्र सामान्य ज्ञान, पहला पेपर जो 100 प्रश्न, दूसरा पेपर भी 100 प्रश्न का होगा, ठीक है। अब आइए यहाँ पे, तो यहाँ पे 30 मॉडल प्रैक्टिस सेट दिया गया है, ठीक है, Paper – 1 के लिए, ठीक। और यहाँ पे देखिए पाठ्यक्रम यहाँ पे दे दिया गया है, पाठ्यक्रम यहाँ पे क्या-क्या है यहाँ पे सब दे दिया गया है, ठीक है। किस चैप्टर किस टॉपिक से कितने कितने प्रश्न पूछे जाएंगे वो सारा कुछ इसमें मेंशन किया गया है, ठीक। और उसी के अकॉर्डिंग पहला जो टेस्ट है वहां पे आपका जो छह, अ, 6th JPSC का जो 2016 में एग्जाम हुआ है उसका यहाँ पे इसका प्रथम पेपर का प्रश्न पत्र दे दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं और उसी के हिसाब से आप लोग समझ सकते हैं कि कितना कैसा लेवल था पिछले साल का। हालांकि अगर आप लोग 200 लोग कमेंट करते हैं तो ये प्रीवियस ईयर और प्लस जो इसका प्रैक्टिस सेट है वो मैं सारा इसका Test Series अपने चैनल पे करवा दूंगा। लेकिन अगर 200 लोग कमेंट करीब नहीं करते हैं तो फिर मैं ये Test Series छोड़ दूंगा, ठीक है।
क्योंकि अगर ज़्यादा लोग छात्र इंटरेस्टेड नहीं रहेंगे jpsc के लिए तो मैं उस पर समय नहीं दूंगा। तो यहाँ पे देख लीजिए, ये तो प्रीवियस ईयर का हो गया। यहाँ पे देखिए मॉडल प्रैक्टिस सेट, और यहाँ पे टॉपिक वाइज भारत, भारत का इतिहास है, पंद्रह प्रश्न इससे आते हैं, तो यहाँ पे पंद्रह प्रश्न आपका दिया गया। उसी तरह भारत के भूगोल से दस प्रश्न पूछे जाएंगे Paper – 1 में, तो यहाँ पे भारत के भूगोल का दस प्रश्न दिया गया है। उसी तरह भारतीय संविधान, लोक प्रशासन एवं सुशासन से दस प्रश्न, तो दस प्रश्न है। उसी तरह आर्थिक एवं धारणीय विकास से दस प्रश्न, उसी तरह सामान्य विज्ञान, कृषि तकनीकी एवं सूचना प्रौद्योगिकी से पंद्रह प्रश्न है। और उसी तरह फिर झारखंड विशेषांक से दस प्रश्न रहेंगे Paper – 1 में, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को दस प्रश्न दे दिया गया है। और उसके बाद फिर बहुविध प्रकृति के प्रश्न होंगे पंद्रह प्रश्न, ठीक है। और यहाँ पे राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय समसामयिकी घटनाएं से पंद्रह प्रश्न रहेंगे, ठीक है। तो ये आपका हो गया, इस तरह से टोटल सौ क्वेश्चन रहेंगे Paper – 1 में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए, इसके बाद आंसर की दे दिया गया है, ठीक है। ये Paper – 1 का मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे देख लीजिए ये वॉल्यूम वन है Paper – 1, ठीक ना, आप लोग देख के लीजिएगा। और कौन सा प्रकाशन है ये, तो सीमांगन का है, ठीक है। और यहाँ पे जो है संपादक जो है देखिए डॉक्टर संजय कुमार तिवारी, निदेशक Patanjali IAS academy, circular road, Ranchi. और एक चीज इसके बाद फिर यहाँ पे आंसर की है, उसके बाद फिर एक्सप्लेनेशन दे दिया गया। लेकिन एक्सप्लेनेशन में एक चीज नोट कीजिएगा कि एक से सौ तक जो भी प्रश्न वो एक से सौ तक का एक्सप्लेनेशन नहीं है, कुछ कुछ का बीच में यहाँ पे गैप कर दिया गया है। तो देखिए यहाँ पे आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस, देखिए पच्चीस है, उसके बाद फिर सीधे अट्ठाईस है। उसी तरह बीच बीच में बहुत सारा यहाँ पे गैप किया हुआ है, ठीक है। आप लोग अगर देखिएगा तो बहुत सारे क्वेश्चन का यहाँ पे गैप कर दिया गया है। और आंसर भी बहुत मतलब स्मॉल में, छोटा में ठीक है, लेकिन आप लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं तो कोई ज्यादा दिक्कत होगा नहीं, पहले से पढ़ा हुआ है तो Paper – 1 में ज्यादा दिक्कत आप लोग को नहीं होगा। क्योंकि इसका जो सिलेबस है देखिए, भारतीय बीपीएससी का भी आप पढ़ते होंगे तो वही सिलेबस है, बिहार दरोगा का तैयारी करते होंगे तो उसका जो भूगोल है, भारत का भूगोल, भारत का इतिहास, राज्य व्यवस्था वगैरह, वो सब सब कॉमन चीज हो जाएगा। केवल जो दस प्रश्न आपको रहेंगे वो झारखंड विशेष से यहाँ पे Paper – 1 में पूछा जाएगा। तो इसमें टोटल आप लोग को देख लिए होंगे कि कितना है, तो यहाँ पे देख सकते हैं इसमें टोटल एक, एक प्रीवियस ईयर प्रथम पत्र दो हज़ार सोलह का एक सेट दिया गया है और उसके बाद फिर यहाँ पे तीस सेट पूरा दिया गया है, ठीक है। ये Paper – 1 का हो गया, इसको कंप्लीट साइड में रख देते हैं। उसी तरह देखिए ये शिवांगन का ही है, jpsc का पीटी एग्जाम वॉल्यूम वन, ठीक है, मॉडल प्रैक्टिस सेट वॉल्यूम वन, ये है Paper – 2 के लिए, जो कि झारखंड सामान्य ज्ञान विशेष रहता है, इसमें केवल झारखंड से ही रहेगा आपका, ठीक है। इसमें भी सौ प्रश्न रहेंगे और इसमें भी जो पूछा गया है किस तरह से पूछा, पूछा जाएगा, किस किस झारखंड से जो संबंधित है उसे कितने कितने टॉपिक से कितने प्रश्न रहेंगे, वो सारा कुछ इसमें दिया गया है, ठीक है।
और यहाँ पे देख सकते हैं आप, इसी तरह Paper – 2 का यहाँ पे एक प्रीवियस ईयर का दे दिया गया है जो कि दो सौ, 2016 का है, और उसके बाद यहाँ पे 30 तक का इसका मॉडल प्रैक्टिस सेट दे दिया गया है, ठीक है। तो इसका भी सेम वही पैटर्न है, ठीक है। इसका भी जैसे मैंने बताया कि पहले क्वेश्चन है, उसके बाद फिर यहाँ पे आंसर की दे दिया गया है। और इसमें एक चीज है, इसमें खंड नहीं बांटा गया है कि किस टॉपिक से कितने कितने प्रश्न है, इसमें लगातार 100 तक है, कोई इसमें सेक्शन वैसा नहीं है, ठीक है। यहाँ पे फिर उसका आंसर की दे दिया गया है और उसके बाद व्याख्या भी दिया गया है। तो पूरा जैसे एक है, दो गायब है, तीन है, मतलब पूरे प्रश्नों का व्याख्या नहीं दिया गया है और व्याख्या थोड़ा सा शॉर्ट में है, ठीक है। लेकिन फिर भी ये बुक आपका अभी मार्केट में यही अवेलेबल है और बढ़िया बुक रहता है इसका भी, आ, बढ़िया बुक है इसका, ठीक है। तो आप लोग ये खरीद सकते हैं। तो Paper – 1, Paper – 2 हो गया, ठीक है। ये सब पीटी के लिए प्रैक्टिस सेट है, ठीक है। अब आइए एक क्वेश्चन बैंक है, इसमें आपका प्रीवियस ईयर और मुख्य परीक्षा का जो प्रीवियस ईयर का था उसका सारा प्रश्न संग्रह है, ठीक है। मुख्य परीक्षा का प्रश्न संग्रह है और पीटी के लिए आपका क्वेश्चन बैंक है, व्याख्या सहित, यानी कि उत्तर इसका दिया गया है। ये भी शिवांगन पब्लिकेशन का है, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर बनाने से क्या फायदा होता है कि आपको अंदाजा रहता है कि किस तरह से प्रश्न पूछे जा रहे हैं और उसी तरीके से आपको पढ़ाई करने में मदद मिलती है। तो यहाँ देखिए प्रारंभिक परीक्षा का हल प्रश्न पत्र दिया गया है यहाँ पे, आ, 2016 का प्रथम पत्र, द्वितीय पत्र, उसके बाद फिर फिफ्थ झारखंड लोक सेवा आयोग का है प्रथम पत्र, द्वितीय पत्र। उसी तरह झारखंड लोक सेवा आयोग का हल प्रश्न पत्र 2010 का है, फिर 2008 का द्वितीय पत्र है, फिर झारखंड लोक सेवा द्वितीय पत्र 2006 का है और झारखंड लोक सेवा प्रथम पत्र परीक्षा 2003 का इसमें सम्मिलित किया गया है क्वेश्चन पेपर, ठीक है। और मुख्य परीक्षा जो प्रश्न संग्रह है वो देखिए सिक्स jpsc मुख्य परीक्षा का Paper – 1, Paper – 2 है और Paper – 2 नागपुरी का दिया गया है, Paper – 2 में हिंदी का है, ठीक है। और सिक्स पेपर यहाँ पे देख लीजिए थर्ड और सिक्स का जो भी मुख्य परीक्षा का है पेपर यहाँ पे दे दिया गया है, 6 पेपर का, ठीक है। 1 2 3 4 5 6, ठीक है। और ये सभी 6 jpsc का है, ये मुख्य परीक्षा का क्वेश्चन संग्रह। तो एक बार चलिए इसका देख लेते हैं। इसका जो ए, मुझे, इसका एक्सप्लेनेशन वगैरह जो है वो मुझे बहुत पसंद आया है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं टोटल आपका क्वेश्चन जो है वो 1 से 100 तक दे दिया गया है, ठीक है। प्रथम पत्र, द्वितीय पत्र करके और उसका जो एक्सप्लेनेशन है इसमें, इसमें बढ़िया से दिया गया है, ठीक है। देख सकते हैं आप लोग ये सारा कुछ इसका एक्सप्लेनेशन दिया गया है। और इसमें भी वैसे है कि कोई क्वेश्चन का इसमें कुछ कुछ क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन नहीं दिया गया, डायरेक्ट उसका आंसर दिया गया है। और उसी तरीके से यहाँ पे है। फिर लास्ट में देखते हैं इसका जो मेन है, आ, <clears throat> मुख्य परीक्षा के लिए किस तरह से यहाँ पे दिया गया है उसका भी हम लोग एक बार देख लेते हैं। देखिए मुख्य परीक्षा का कुछ इस तरह से क्वेश्चन है केवल। <clears throat> यहाँ पेपर सिक्स है, आप लोग देख सकते हैं किस तरह से प्रश्न पूछा गया है। यहाँ पे आप लोग को दिख रहा होगा बीस क्वेश्चन यहाँ पे ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपका फिर उसके बाद डिस्क्रिप्टिव टाइप का है, ठीक है। अब देखिए ठीक उसी तरह रहता है, यहाँ पे भी 20 क्वेश्चन देखिए, पेपर आपका फाइव है, भारतीय अर्थव्यवस्था भूमंडलीकरण, आप लोग को थोड़ा सा नजदीक से दिखा देते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं टोटल मार्क्स 200 का है, तीन घंटे का। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कुछ आपका ऑब्जेक्टिव है 20 क्वेश्चन, देख सकते हैं 20 क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव है पेपर फाइव में भी। और उसके बाद आपको यहाँ पे सेक्शन बांट दिया गया है, सेक्शन वन, सेक्शन टू, सेक्शन थ्री, और यहाँ पे फिर आपको डिस्क्रिप्टिव है, यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा। उसी तरह से करके आपका यहाँ पे देख सकते हैं सेम केवल क्वेश्चन संग्रह है, ऑब्जेक्टिव का यहाँ पे आपको आंसर दे दिया गया है, लेकिन जो डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है उसका आंसर नहीं दिया गया। बस आपको क्वेश्चन का अंदाजा लगना चाहिए कि किस तरह से प्रश्न पूछा जा रहा है, ठीक है। तो ये आप लोग को समझ में आ गया होगा कि किस तरह से है। उसी तरह प्रश्न पत्र फोर का है, ऑब्जेक्टिव है, उसके बाद फिर डिस्क्रिप्टिव में दिया गया है केवल क्वेश्चन, ठीक है। तो इस तरह से करके ये आपको खरीदने के लिए मैं इसलिए सलाह दे रहा हूं कि इससे आपको एक रोड मैप तैयार करने में फायदा मिलेगा कि कैसे पढ़ना है, क्या तैयारी करना है, पीटी के लिए कितना महत्वपूर्ण है और मुख्य परीक्षा के लिए हमें क्या-क्या टॉपिक कैसे पढ़ना है, क्या-क्या पूछता है, किस तरीके से पूछता है, तो वो आपको आइडिया इससे लग जाएगा ये क्वेश्चन बैंक से, ठीक है। बहुत पतला है, ज्यादा मोटा भी नहीं है। ये आपको पचास साठ से सत्तर रुपए के बीच में आपको मिल जाएगा झारखंड में। उसी तरह आइए अब जो ये लेटेस्ट जो बुक है हमारे पास पतंजलि आईएएस एकेडमी का झारखंड संपूर्ण संग्रह, ठीक है, और ये भी शिवांगन पब्लिकेशन रांची पटना के द्वारा ये प्रकाशित है। और यहाँ पे जो है संग्रह पूरा दिया गया है, ठीक है। थोड़ा सा मोटा बुक है, इसका प्राइस अगर देखिएगा तो 520 है, लेकिन ये मुझे मिला हुआ है 300 रुपये में, ठीक है, क्योंकि मुख्य वितरक के पास से हमारे पास से ये मैंने लाया है और सरस्वती मार्केट अपर बाजार से मैंने मंगवाया था, ठीक है। तो ये सस्ता मिल जा रहा है यहाँ पे, और मुझे नहीं आइडिया है कि आपको अदर मार्केट में आप कहाँ से ले रहे हो, कितने में ले रहे हैं, लेकिन 520 रुपये है तो उसी हिसाब से ये तय करेगा, ठीक है। मैंने सोर्स से ले लिया है तो यहाँ पे मुझे 300 रुपये में ये बुक मिल गया है, बहुत ही मोटा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे पूरा संपूर्ण जानकारी आपको दे दिया गया है, ठीक है, पूरा टॉपिक यहाँ पे बांट दिया गया है, और जो परीक्षा नियमावली 2021 है उसका पूरा यहाँ पे दे दिया गया है, एक पेज में बता दिया गया है कि क्या-क्या है, कैसे सिलेक्शन है। विषय सूची में देखिए कितने खंड में इसे बांटा गया, खंड वन है, ठीक है, उसी तरह खंड टू है, उसके बाद फिर खंड थ्री है और सब में अलग अलग चैप्टर है, ठीक है। खंड फोर टोटल यहाँ पे जो बांटा गया है ये झारखंड विशेष ही है, ठीक है। सिक्स और यहाँ पे देखिए सेवन। यहाँ पे एक चीज जो बहुत बढ़िया ऐड किया है, खंड सेवन जो है झारखंड के भूमि संबंधी कानून, ये बहुत ही डिटेल में बहुत ही बढ़िया तरीके से इसमें बताया गया है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। और इस तरह से इसमें करके टोटल आ, कितने खंड हो गए, खंड टोटल दस है, ठीक है। और सम, सम, झारखंड समसामयिकी में देखिए बजट 2020-21 आर्थिक सर्वे वगैरह को कुछ यहाँ पे दे दिया गया है और प्रमुख सूचकांक वगैरह कुछ दिया गया है और झारखंड सरकार की नवीनतम योजनाएं यहाँ पे दिया गया है। एक चीज मैं इसमें जो बताना चाहता हूँ, देखिए यहाँ पे झारखंड का नवीनतम प्रश्न प्रतीक चिन्ह है, ये तो इंट्रोडक्शन रहता है शुरुआत का और कुछ इंट्रोडक्शन है, उसके बाद देख लेते हैं। उसके बाद देखिए जब झारखंड जनजातीय परिचय के यहाँ पे है तो यहाँ पे थोड़ा सा टॉपिक वाइज सब कुछ बताया गया है हर चीज से संबंधित और बढ़िया से इसमें बताया गया है। और लास्ट में जो इसका जब खंड कंप्लीट होता है तो उसमें मैं आपको एक चीज दिखाना चाहता हूँ कि किस तरीके से ये वन लाइनर में यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। एक मिनट मैं उसे, हाँ देखिए इसके बाद ये खत्म हुआ तो देखिए फिर एग्जाम चॉइस क्वेश्चन दे दिया गया। हालांकि ये ऑब्जेक्टिव रूप में देता, मान लीजिए कि 200 क्वेश्चन 100 क्वेश्चन यहाँ पे दे देता तो ये फिर बहुत बढ़िया रहता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे चूंकि वन लाइनर दे दिया गया है तो खैर कोई दिक्कत नहीं है उससे, लेकिन अगर ऑब्जेक्टिव रहता ये तो बहुत बढ़िया इंपैक्ट पड़ता स्टूडेंट पे। तो यहाँ पे वन लाइनर दे दिया गया है, विश्व का प्राचीनतम गणतंत्रीय शासन प्रणाली को किस नाम से जाना जाता है, तो यहाँ पे इस तरह से करके इसका आंसर दे दिया गया है, यानी वन लाइनर क्वेश्चन आंसर इसमें दे दिया गया है लास्ट में, खंड समाप्त होने के बाद, ठीक है। तो हालांकि ये सब अगर मैंने बोल दिया कि 200 अगर आप लोग कमेंट कर देते हैं तो jpsc का जो पीटी के लिए एग्जाम का है उसका मैं तैयारी करवाऊंगा अपने ऑनलाइन माध्यम से, ऑनलाइन यूट्यूब चैनल से। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो कृपया करके हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और 200 लोग कमेंट कीजिए कि हाँ सर मुझे jpsc का Test Series आप तैयारी करवाइए jpsc का, तो मैं इसी के हिसाब से जो किताब मैंने मंगवाया है अभी तक इतने सारा Test Series वगैरह सारा इसका एग्जाम चॉइस क्वेश्चन वगैरह सारा कुछ कंप्लीट करवा दूंगा और अपने टेलीग्राम चैनल पे भी सपोर्ट मैं करूंगा। मेरा टेलीग्राम चैनल है कंफ्यूजन नाइन डॉट टू डॉट इलेवन और एक है Test Series Academy के नाम से, और यूट्यूब चैनल भी मेरा दो है, एक कंफ्यूजन नाइन डॉट टू डॉट इलेवन और एक है Test Series Academy. तो जो भी मैं वीडियो अपलोड करता हूं वो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे आप लोग को सेंड कर देता हूं, उसका लिंक आप लोग वहां से भी देख सकते हैं कि कौन सा वीडियो मेरा अपलोड हुआ है, ठीक है। तो समझ गए होंगे कि किस तरह से है यहाँ पे, तो बहुत बढ़िया बुक है। और एक चीज आप लोग जो देखते होंगे कि इसका जो ऑब्जेक्टिव इसमें कहीं नहीं दिया गया है, ठीक है। कोई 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 बुक होता है कि ऑब्जेक्टिव रहता है, ठीक है। एक और बुक है यहाँ पे ऑब्जेक्टिव नहीं है, बस एग्जाम चॉइस क्वेश्चन है जो कि हर एक खंड के समाप्त होने के बाद दिया जा रहा है, लेकिन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसमें कहीं पे भी नहीं है, ना ही लास्ट में है, ठीक है। यहाँ पे लास्ट में देख सकते हैं कहीं भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका है टोटल ये जो पेज है इसका अगर बात करें तो टोटल 664 पेज यहाँ पे है, ठीक है।
तो चलिए, ये एक बुक, ये दो बुक, ये तीन बुक, ये चार बुक, और ये चारों इतने सारे बुक खरीदने में मेरा जो खर्चा आया है वो है साढ़े छः सौ रुपये का, ठीक है। तो ये बुक मैंने आप लोगों के लिए खरीदा है, आप लोग भी देख लीजिए कि क्या है प्रैक्टिस। और हमारे कोचिंग जो ऑफलाइन कोचिंग चलता है वहाँ पे अगर कोई बच्चे ऐसे होते हैं तो ये Test Series वगैरह मैंने वहाँ पे चलाता हूँ, ठीक है। लेकिन ज़्यादा बच्चे नहीं होते हैं तो आपस में ही लोग अपना कंक्लूड कर देते हैं। मैं किताब वहाँ पे दे देता हूँ, वो लोग खुद से अपना जेरोक्स करवा के अपना प्रैक्टिस सेट करते रहते हैं ग्रुप में। तो लेकिन अगर आप लोग चाहते हैं कि ये बुक आप लोग को नहीं मिल रहा और आपकी अगर मदद करें तो कम से कम 200 लोग कमेंट कर देते हैं तो थोड़ा मुझे भी उत्साह रहता है। लेकिन कुछ लोगों के लिए 100-200 व्यूज़ के लिए या फिर कुछ वैसे जो देखते भी नहीं है या फिर केवल देखते हैं कि क्या अपलोड हुआ है, तो उस वजह से कुछ वैसा मिलता नहीं है, आ, कुछ उत्साह मुझे लगता नहीं है। मुझे लगता है कि शायद छात्र इसमें इंटरेस्टेड नहीं है, क्योंकि मेरे ज़्यादातर सब्सक्राइबर बीपीएससी बिहार दरोगा के ही हैं। तो इस वजह से मैं इसमें थोड़ा सा रिस्क ले रहा हूं। अगर आप लोग चाहते हैं कि jpsc का जो भी मैंने पीटी प्रैक्टिस सेट लाया है और जो भी एग्जाम चॉइस है इस क्वेश्चन का सारा मैं कंप्लीट करवाऊं आप लोगों को, तो आप लोग 200 लोग कमेंट कीजिए कि हाँ सर jpsc का भी आप तैयारी करवाइए। और ये काफ़ी है, इसके अलावा आप कोई भी ज़्यादा बुक मत खरीदिएगा। बस अगर लास्ट होगा तो एक बुक और जो अभी नहीं आया है और मुझे बताया गया है कि वो जैसे ही आएगा तो मुझे खबर कर दिया जाएगा, वो है आपका उड़ान पब्लिकेशन का एक झारखंड विशेष का ऑब्जेक्टिव, ठीक है। और उड़ान का ये तो पतंजलि आईएएस एकेडमी का हो गया, एक उड़ान का भी संपूर्ण संग्रह आता है झारखंड का, ठीक है, तो वो अवेलेबल है। लेकिन झारखंड का एक मैं जो उसका उड़ान का जो ऑब्जेक्टिव आता है उड़ान पब्लिकेशन का, उसका एक ऑब्जेक्टिव जैसे ही आएगा मार्केट में वो मैं आप लोग के सामने लाऊंगा और आप लोग उसे जरूर खरीद लीजिएगा ऑब्जेक्टिव के लिए, झारखंड ऑब्जेक्टिव के लिए, ठीक है। बहुत सा होता है कि ये मोटे बुक पढ़ने में उन्हें बहुत सारा दिक्कत होता है, झारखंड का विशेष है इसलिए। तो अगर वो ऑब्जेक्टिव भी कर लेंगे उड़ान पब्लिकेशन का तो वो आपका हंड्रेड परसेंट jpsc निकल जाएगा। और आपको ज़्यादा कुछ है नहीं, बस तीस सेट और तीस साठ सेट मारिए, ठीक है, आपका निकल जाएगा। और झारखंड के लिए संपूर्ण संग्रह के लिए ये आप लोग पढ़ते रहें ताकि आप लोग को आइडिया हो जाए, बहुत सारा क्वेश्चन इससे रहेगा। तो ये दो पेपर है, आपका पीटी आराम से निकलेगा, इसकी मैं गारंटी ले रहा हूँ। और अगर मैं Test Series शुरू करूंगा अपने चैनल पे तो वो बिल्कुल ही मुफ्त होगा, लेकिन बशर्ते आप लोग को 200 लोग कमेंट करना चाहिए उस वीडियो पे। इस वीडियो को बनाने का यही मकसद था। jpsc के बारे में बहुत सारे छात्र मुझसे संपर्क कर रहे थे कि सर jpsc के लिए भी कुछ बताइए, कैसे तैयारी करें, क्या तैयारी करें। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो jpsc के जो भी छात्र तैयारी कर रहे होंगे उन्हें ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा और उन्हें सिलेक्शन करने में, बुक सिलेक्शन करने में बहुत मदद मिली होगी और किस तरीके से तैयारी करना है उनको एक मेरा ये वीडियो देखने से उनको एक आइडिया लग जाएगा कि क्या करना है उन्हें, ठीक है। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपने चैनल पे अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल तक पहुंच सके। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।